मरुधरा की भूमी हो और अच्रज भरे कारे सामने ना आएं ऐसा कैसे हो सकता है? हाल ही में जालोर में एक साधू की अनोखी साधना और तपस्या को देख कर लोग दंग रह गए जहां एक और राजस्थान में 50 डिग्री से जादा तापमान है बहीं एक साधू अगनी के घेरे के बीच कड़ी धूप में अगनी स्नान कर रहे हैं भीनमाल शहर में एक नागा साधू की और से की जाने बाली साधना इन दिनों चर्चा का विशय बनी हुई है नागा साधू की ये साधना खुद्रत से आग उगलने वाली सूरच की तप्ती ज्वाला को चनौती देने से कम नहीं है साधू की तपस्या को देखने के लिए दूर दराज से भी लोग यहां पर पहुँचते हैं दरसन साधू दोपहर के बारा बजे से दोपहर तीन बजे तक इस कड़ी धूप के बीच अगनी स्नान और तपस्या कर रहे हैं आपको बता दें कि ये अगनी स्नान तपस्या पिछले शनिवार से शुरू हुए नो तपा के बीच आगामी दस दिनों तक चलेगी पंच नाम जूनाग अखाड़ा के नवीन महाराज चारो तरफ अगनी प्रजवलित करके कड़ी इस धूप में तपस्या कर रहे हैं उनकी ये तपस्या 11 दिन की है जिसमें से 7 दिन बीच चुके हैं इनकी भक्ती की शक्ती को देखने के बाद आप क्या कहना चाहेंगे